अगर आप खरीदारी करने के लिए किसी से संपर्ख करते हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी होगी और चैनल किसी भी नुकसान, धोखाधरी, आदी के लिए उत्तरदाई नहीं होगा झाल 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 अभी अफसर भाई फोजी के साथ स्लाव अलेकुम वालेकुम स्लाम भाई अभी दोको आंडू बख्रों का खजाना खुल चुका है जी अभी तक खसी पब्लिक ने देखे इंशालला आंडू बख्रे देखके भी पब्लिक को जो है मज़ा आ जाएगा इंशालला बड़े से बख्रे भाई अंडू बख्रे सेल फिडिंग के इंशालला दिखाएंगे अपर उसी बख्रे से मैं स्टार्ट करता हूं ऑफसर बहुत बहतरी साइज के अंदर बख्रा यह कौन सा बीटल है बटल में है और अंडू लेए आंडू है क्या डीटेल्स पर अभी बख्राइब हाँ छे दात है 42 की हाइट है और 110 किलो वजन है पाशालला काटा किया हुआ अंदाज से बता रहा हूं लेकिन कोई दिक्कत नहीं आप कॉल करो अगर कोई भी आता तो वजन करके ही बख्रा देंगे वीडियो में आप वजन बताके दे दोगे वीडियो प्रोवाइट करवा कि अग्या बड़े साइस का बगरा दिख रहा है क्या हाइट इस बगरे की यह बगरी की हाइट है 45 की 45 की हाइट है पूर माशाण ला बदन कितना होगा जी बदने इसका 125 किलो 125 किलो कितने टाइम से रखा है आपने अभी बगरे को तकरीबान यह भी पांचेक महीने तो बीटल होते हैं वैसे यह बगरा वाइट आइस के अंदर लेकिन यह की बड़ा बोट हो गया बड़ा है तो देखो ना गला पटी में बगरा अगर इसकी जो भराई होगे ना भाई तो यह भी काबिल बगरा बहुत बढ़िया बगरा बनेगा भी ना एक साल आराम चो पल्टी बड़ा शुक्र है कुछ नाम रखा आपने इन बगरों का नाम नहीं रखा है तोके इतने सारे बगरे किस-किस का नाम दो गए जी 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 सही है इसके बाद आगे बढ़ते हैं जैसे एक पती रहे या सोजत सोजत के अंदर है लेकिन भोष शांदर गोल फेस का बच्चा है बताईगी डीटेल्स क्या होंगी इसकी बगरा चार नात पे है ओके और थाटी नाइन की हाइड है और इसका वजन किया बाई 85 केजी आया जी लेकिन यार काम आया वजन दे उसके साब से जैसा वो लग रहा है अभी जी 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 छोड़ो ना भाई इसको छोड़के यह देखो माशाला दातों में किना हुआ अभी चार दात पे माशाला इतना मतलब सेल फिडिंग में देख राएंगी हाँ यह फुल चार्ज बखरा है यह सेल फिडिंग का जानवर है इसके बाद आगे बढ़ते हैं अपने पास एक बखरा यह बचरा था तो यह उसी जोड इस वाली का जोड़ी है यह बता दिए डीटेल का है इसकी चार दात है भाएं चार दात है अभी और इसका वजन आएगा यह 110 115 110 115 माशाला और पूछने के तो खेर जरूरत नहीं है जिसा आपने लास्ट वीडियो में बताया था कि सारे ही बखरे जो है इसको भी चाहिए ज स्क्रीन शॉट निकालके वाट्टेप करते हैं तो आपको बगरा पेचानने में थोड़ी आसानी हो जाएगी जी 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 ठीक है भाई इसके बाद और कौन से बखरे बच रहा है इसके बाद एक मालवा पे चलते है अब जी मालवा के अंदर है ना जी यह मालवा और यह भी फुल मेंटाली दिख रहा है भाई जी भाई क्या डीटेल पे है अफसर भाई यह चार दात पे हैं अभी चार दात पे और हाइट और वेट कितना होना चाहिए इसकी हाइट थर्टी एट की थर्टी एट की हाइट है जी और वजन वजन आएगा भाई इसका 85 kg अभी तो चार दात पे जिसा आपने बोला तो वेसे पालने वाली चीजी है कम से कम इसको एक साल रिपीट कर सकते हैं भाई अभी में यह बक्रों में और जो बक्रे का उनमें तो यह बोलूंगा कि सारे बक्रे एकदम खाली हैं कोई भी अगर शोकिन हो तो भाई पल्टी के तो आपको मैंने बता है 45 के अच्छा उसी की साथ की जोडी है इसकी भी 45 की तो इसलिए आपने जोडी बनाई गी है माशाआलला और वजन कितना इसमें इसका वजन आएगा तकरिबन 115-120 किलो आगा सोरी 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 कम से कम यह बगरे का वजन 125 किलो आएगा अच्छा बारी बड़ी फ्रेम का है ना बड़ी फ्रेम का भी फर्क पड़ा जाता है अभी देखो आप लोग तो उत्ते लंबे टाइम से जानवर पाल रहा हो तो इसलिए अंदाजा जादा अच्छा है आप लोगों का ठीक है तो अभी माशालला अपने अगली वीडियो में पबलिक को द